दोस्तों, चक्रवात तूफान असानी को लेकर मौसम विभाग की तरफ से अभी अभी एक नया अपडेट आ रहा। मौसम विभाग का कहना है कि इस साल का पहला चक्रवात तूफान जल्द ही दस्तक देने वाला है और इस तूफान के चलते कई इलाकों में तेज बारिश, आंधी की चलने की चेतावनी जारी की है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने इस साल के पहले चक्रवाती तूफान Cyclone Asani को लेकर अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में आने वाले इस तूफान के अगले सप्ताह की शुरुआत में चक्रवात में बदलने की आशंका है। इस तूफान का नाम असानी श्रीलंका की ओर से रखा गया है और बंगाल की खाड़ी में बन रहा ये चक्रवाती तूफान असानी। इस तूफान की संभावना के बाद हमारे देश में तीनों सेनाओं को अलर्ट मोड पर रखा गया। गृह मंत्रालय ने तैयारियों की समीक्षा भी की है। अगर ये चक्रवाती तूफान आता दोस्तों तो किन किन राज्यों में तबाही मच सकती है और मौसम विभाग की तरफ से किन राज्यों के लिए भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है, आइए जानते हैं। IMD का कहना है कि कुछ दिनों बाद 22 मार्च को एक दो दिन बचे लगभग 24 से बहत्तर घंटों के दौरान भीषण चक्रवाती तूफान आने का पूर्वानुमान जारी किया गया। फिलहाल दक्षिण बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनता हुआ नजर आ रहा और इसके 21 मार्च तक प्रबल होने की संभावना बताई जा रही है और 22 मार्च तक ये चक्रवाती तूफान आसानी में बदल जाएगा। IMD की माने तो अगले 48 घंटों के दौरान उत्तर पश्चिम, मध्य और पश्चिम दक्षिण प्रायद्वीप भारत के अधिकांश हिस्सों में अधिकतम तापमान में कोई ज्यादातर बदलाव नजर नहीं आने वाला है। राजस्थान और गुजरात इन राज्यों में लू का प्रकोप अभी भी जारी रहेगा, लेकिन इस तूफान के चलते जो जिन राज्यों में बारिश हो सकती है उन राज्यों में दोस्तों अंडमान निकोबार, म्यांमार वगैरह वगैरह इसके आसपास के इलाकों वाले राज्यों में बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से पश्चिमी हिमालय के क्षेत्रों में 20 मार्च तक बारिश और बर्फबारी होने की संभावना भी नजर आ रही है। हिमाचल के कुछ इलाकों में ओलावृष्टि और बिजली गिरने की भी आशंका है। हिमालयी राज्यों के अलावा केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कारगिल में अगले पांच दिनों तक हल्की बारिश की संभावना नजर आ रही है। इसके साथ ही 18 से 20 मार्च तक कर्नाटक के दक्षिण और तटीय इलाकों में हल्की बारिश भी होगी, जबकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में 20 और 21 मार्च को भी बारिश के आसार है। अभी भी देश के अधिकतर राज्यों में तापमान 40 डिग्री के पार चल रहा है। गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और चक्रवाती तूफान आसानी के चलते जो भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है जिन जिन राज्यों में मैंने आपको बता दिया। ऐसे में मौसम विभाग का यह भी कहना है दोस्तों कि अगले दो से तीन दिन तक अंडमान निकोबार, प्रशांत महासागर के कुछ इलाकों में मछुआरे मछली पकड़ने भी ना जाएं और 24 घंटों के दौरान अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर कुछ जगहों पर भारी बारिश हो सकती है और निकोबार तट पर समुद्र में ऊंची लहरें भी उठ सकती हैं। हवा की रफ्तार 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है। 20 और 21 मार्च को बारिश बढ़ने की संभावना रहेगी। लद्दाख और कुछ हिस्सों में जम्मू कश्मीर में हल्की से मध्यम बारिश और हिमपात भी हो सकता है। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी बारिश की संभावना है। तो कुल मिलाकर के दो दिन में अंडमान से टकरा जाएगा ये चक्रवात तूफान आसानी और भारी बारिश की आशंका है। सो प्लीज अगर आप भी इन राज्यों में रहते हैं तो सावधान रहें। वैसे आप कौन से राज्य में रहते हैं दोस्तों मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं आपके राज्य के समाचार भी आपके मोबाइल तक पहुंचा दूंगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे चैनल DLS News को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम की खबरें तुरंत आपके मोबाइल पर मिलती रहेगी। Thank you, take care, good bye. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।